दोस्तो ये है 36 गड़ जो कि अपने बहतेरीन परेट अनस्थलों के लिए पूरे भारत वर्स में प्रसिद्ध है विसालवनों से घिराववा ये राज भारत के सबसे बड़े राजियों में से एक है इस राजे में मौझूद दुरलब पहाडियां, वाटरफॉल और वन्यजीव सैलानियों के लिए आकर्सन का केंद्र है इसके अलावा प्राचीन मंदिरों और असमारकों के लिए भी 36 गड़ काफी फेमस है गर्मियों के मौसम में किसी हील स्टेशन में घूमना स्वर्द के रास्तों पर जाने जैसा होता है भारती राजे 36 गड़ में कई पहाडी, हिल्स, सांधार, छटाओं और प्राकृतिक द्रिशे के लिए मसूर है इन प्राकृतिक जगों में घूमने के लिए 36 गड़ के अलावा जारखंड, उडीसा, पस्चिम मंगाल और देश के कई अन्य भागों से लोग छोटियों में पहुशते हैं तो आईए जानते हैं 36 गड़ के 10 सबसे खुबसूरत हिल्स स्टेशनों के कुछ अमेजिंग और इंट्रेस्टिंग फैक्स के बारे में लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकोन को प्रेस कर नमबर वन कांगेर घाटी निशनल पार्क दोस्तों 36 गड़ में स्थित कांगेर वैली निशनल पार्क प्रकृतिक सुंदरता और वन्य जीओ के अभ्यारन के रूप में जाना जाता है लगभग 200 वर किलोमेटर के आकार का ये खुबसूरत सा पार्क आश्चर्य जनक दूर है और 36 गड़ के कोरिया जिले में स्थित है इसके खोबसूरत द्रिश्य और प्राकृतिक सुंदरता के कारण इसे 36 गड़ का स्वर्ग भी कहा जाता है ये छेत्र विदेशी पौधों और जानवरों के जीवन से भरा हुआ है और घने जंगलों से घिरा हुआ है दोस्तों 36 गड़ के दंते वाड़ा छेत्र में स्थित बैला डिला आयरन और के बड़े भंडार के लिए प्रसिद्ध है ये भव्य छेत्र हारियाली और घने वन छेत्रों से काफी अलग दिखता है 1276 मीटर की उचाई परिस्थित बैला डिला राज्य में सबसे अधिक देखी जाने वाली जगों में से एक है राज्य के कुछ बहतरी इंजहर ने इस पहाड़ी पर देखे जा सकते है 4. चित्रकोट वाटरफॉल दोस्तो चित्रकोट वाटरफॉल को भारत के नियागरा फॉल्स के रूप में जाना जाता है इंद्रावती नुद्रण दीद्वारा बनाया गया घोडे की नाल के अकार का ये वाटरफॉल लगवग 30 मीटर की उचाई से गीरता है रंग बिरंगी पत्तियों से घीरा ये खुबसूरत सा वाटरफॉल मौनसून के मौसम में एक सुन्दर रूप धारन कर लेता है 5. गढ़िया पहाल कांकेर दोस्तों कांकेर जीले का सबसे उचा परवत कीला डोंगरी है जिसे गढ़िया पहाल के नाम से भी जाना जाता है पहालों के नीचे बहने वाली दूध ने दी यहां का मुख्य आकरसन है महासिवरात्री पर राज भर से लोग यहां पूजा अचना करने और आसिरवाद मांगने आते हैं वन्य जीवन के विश्तरित सिंखला के कारण, ट्रैकर्स और पर्यावरन प्रेमी इस खूबसूरत उचाय की ओर काफी अकरसित होते हैं इस खूबसूरत से परवत पर विभिन प्रकार के पौधे और सम्रिद हर याली देखी जा सकती है दोस्तो चतिस गड़ के सबसे महान हिल स्टेस्टों में से एक है अंबिकापूर जो चतिस गड़ के सरगूजा जिले में स्थित है आप यहाँ पर नदियां, गुफाएं, जहरने और पहाडों के दिदार कर सकते हैं इस जगह के अधिकांस छेत्र में जंगल मौजूद है इसका अकरसन सिवनाथ नदी के द्वारा काफी बढ़ा दिया जाता है अंबिकापूर अपने सोहारदपूर वातावरन, सम्रिध संस्कृती और आस्चारेजनक द्रिश्यों के कारण चतिस गड़ में एक लोगप्रिय परेटा नस्थल है इसके इतनी खुबसूरती के कारण लोग इस जगह पर घुमने के लिए दूर दूर से आते हैं दोस्तो मैन पार्ट को 36 गड़ में मीनी तिबबत के रूप में जाना जाता है कई नदियों और घने जंगलों से परिपूल्ण मैन पार्ट परिवार संग घुमने के लिए एक बेहतरीन जगह है आप इस जगह पर ट्रैकिंग का भियानन दूठा सकते हैं यहां आप स्थानिय और तिबबत्य संस्कृतियों और विविद परंपराओं के संगम को काफी करीब से देख सकते हैं नमबर एट कोर्बा हिल स्टेशन दोस्तो कोर्बा हिल स्टेशन अपनी प्राकृतिक सुन्दर्ता, सम्रिध सांस्कृतिक विरासत और सुखत जलवायू के लिए जाना जाता है यह हिल स्टेशन ट्रैकिंग और हाइकिंग जैसे साहसिक गतिविध्यों के लिए भी कापी लोगप्रिय गनतव्य है दोस्तो अबूज माड हिल स्टेशन नारायनपूर दोस्तो अबूज माड हिल स्टेशन च्टिस गड़ के 4000 स्क्वाडा किलोमिटर से अधिक छेतरफल में पैला हुआ एक बेहतरीन हिल स्टेशन है ये खुबसूरत सहील स्टेशन चातिस गऴ के नारायन पूर जिला, बीजा पूर जिला और दन्ते वाडा जिला को कवर करता है 36 गड के सबसे हरे भरे जंगलों और खुबसूरत पहाडियों से घिरा हुआ ये खुबसूरत सहील स्टेशन देखने में काफी सांदार लगता है दोस्तो मैकल पहाडियां 36 गड के कवरधा जिले और मद्य परदेश के अनूप पूर जिले में सत्पूरा का पूर्वी भाग है जो कवरधा के सुन्दर सहर की ओर देखता है इस पहाडी की उचाई समुदर तल से 340 मीटर से 942 मीटर तक की है ये सघनवन और कम आबादी वाला छेत्र नर्मदा और वैन गंगा नदियों की सहायक नदियों सहित कई जलधाराओं और नदियों को जन्म देता है 36 गड़ के सबसे खुबसूरत प्राकृतिक जगों में से एक है मैकल की पहाडियां अगर आप ट्रैकिंग को ही सब कुछ मानते हैं तो आपके लिए मैकल पहाडियों में काफी रहस्य चुपे हुए हैं इस खुबसूरत से पहाडी को एक्स्लोर करने के लिए आपको कई दि ये थे 36 गड़ के 10 सबसे सांदार हिल स्टेशन इन हिल स्टेशनों के अलावा भी 36 गड़ में कई सारे खुबसूरत पर एटनस्थल मौजूद है तो दोस्तो इस वीडियो में मैंने आपको 36 गड़ के 10 सबसे खुबसूरत हिल स्टेशन के कुछ अमेजिंग और इंट्रेस् ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा से एर कर दें दोस्तो अगर आप हमारे चैनल पर पहली भार वीडियो देख रहे हैं और आगे भी फ्यूचर में इसी तरह के अपडेट्स पाना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकोन को प्रेस कर दें ताकि चैन झाल झाल